Hello family, good morning, कैसे हैं आप सक, hope आप लोग अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ और आज के vlog में मैं अपनी life के बारे में एक important topic पे बात करने वाली हूँ आज कुछ और shoot नहीं की हूँ, आज बस बाते ही करूँगी तो पता नहीं कहां से शुरू करूँ, बस camera लेके on करके बैठ गई हूँ आपको मैंने पीछले vlog में बताया था ना, मैं खाना delivery करने गई थी और खाना delivery करने के बाद एक और काम से गई थी तो वो काम से क्या काम से गई थी वो तो आपको मैंने बताया नहीं था तो आज के vlog में चलिए वही discuss करते हैं कि क्या काम के बारे इंग गई थी और क्या था वो सब कुछ दरसल family काम जो है ना मैंने अपनी life में बहुत तरह का काम किया है अलग-अलग तरह कासी food related ही नहीं आप लोग तो जानते हैं मुझे कि हाँ मेरा food business है टिफिन सर्विस और जो भी केक बनाती हूँ टिफिन सर्विस ये सब आप लोग जानते हैं मैंने पहले बताया है vlogs में लेकिन बहुत कम लोगों को पता है कि food business के अलावा भी मैंने काफी कुछ अलग stream का काम भी किया है अपनी life में तो चलिए आज उसी के बारे में थोड़ी सी बाते करती हूँ आपको बताती हूँ तीछे जाना मुझे पसंद नहीं है पास्ट लाइफ में लेकिन आगे जाने से पहले मतलब future में क्या गरोंगे वो बताने से पहले थोड़ा पीछे ही चलते हैं पास्ट लाइफ में फैमिली ये जो कुरोना आया ना ये महामारी ये पैंडमिक के पहले मेरा जो बिजनस था टिफिन सर्विस का वो काफी अच्छे से मैंने उसको खड़ा कर लिया था स्टैंड हो गया था अच्छा बिजनस चलने लग गया था सब कुछ ठीक था स्मूदली चल रहा था दिन पहले मैंने सिर्फ मौर्निंग के ब्रेकफ़स्ट से शुरू किया था टिफिन सर्विस जो है और उसके बाद फिर दीरे-दीरे मैंने डीनर भी बनाना शुरू कर दिया उनहीं लोगों के लिए जिन लोगों के लिए एक दम शुरू में जब मैं मेले गाटा सिफ्ट हुई मानिक तल्ला से तो फिर काफी गूमी हूँ काफी कुछ पता किया रिसर्च किया फिर पता चला यहाँ पे इस एरिया में काफी सारे पेइंग गेस्ट्स हैं तो फिर मैंने पैंपलेट छपवाया विश्यो भया है ना उन्होंने ही करवा दिया था राजन भया है वो प्रिंटिंग का काम करते हैं तो उनके थुरू पैंपलेट बना पैंपलेट में क्या क्या लिखना है वो सब कुछ हम लोगोंने बैट के डिसाइड किया भया ने मैंने राजन भया ने हम सबने तो इसके बाद फिर एक pamphlet बनवाया हम लोगों ने और फिर वो pamphlet लेके मैं पैदल ही जाती थी यहां से काफी दूर है अक्चुली चिंगरी घाटा एरिया में पूरा घूम घूम के एक-एक building में मैं pamphlet डाल के आती थी क्योंकि वहां मुझे पता नहीं था कौन-कौन से building में paying guest है कौन से में नहीं है तो मैं हर एक building में ही जाके डालती थी एक-एक area एक-एक दिन में cover करती थी इस तरह से डालते-डालते धीरे-धीरे मुझे orders मिलना शुरू हो गए क्योंकि उसमें pamphlet में मेरा number था order के लिए मैं उसमें सारा information बता के आती थी तो धीरे-धीरे शुरू हुआ और साथ में एक uncle ने भी बहुत help की थी वो हमारे neighbor हुआ करते थे पहले जब बच्पन में हम लोग यहां रहते थे अभी भी उनका घर है neighborhood में लेकिन वो लोग अब वहीं चिंगरी घर्टा जो है वो area में रहने लग गए है तो उन uncle ने भी बहुत help किया जो काकी है ना हमारी जो auntie उनोंने ही बात करवा दिया था uncle से मिलके कि आपके area में तो काफी paying guest है और इस तरह से सारी का जो है वो defensive service शुरू करना चाहती है तो अगर आप किसी तरह से contact करवा दे paying guest लोगों के साथ तो बहुत अच्छा हो जाए तो उस uncle ने बहुत उन uncle ने help की उनोंने एक building में एक auntie रहती थी और वो auntie पूरा paying guest का मतलब run करती थी अपने पूरे building में ladies जो लड़कियां होती थी PG girls का ही उनका पूरा building था तो उसी uncle ने जो मेरी बात उन auntie से करवा दी मुलाकात तो फिर एक बार मैं उन auntie से मिली और फिर हम लोगों ने हाला कि काफी कम में मुझे देना पड़ा वो auntie जो थी वो बहुत सस्ते में खाना मांगती थी तो पॉसिबल नहीं था तो फिर उनुने कहा कि खाना का quality घटाओ लेकिन कम में ही चाहिए महंगा खाना नहीं चलेगा अब मुझे शुरू तो करना था तो इसलिए मैंने अब क्या करूँ वो मोटा मोटा वाला चावल जो सस्ते में आएगा और एकदम पानी के जैसा पतला पतला दाल बनाती ताकि उनके कॉस्टिंग में आ जाए इतना मिनिममम रेंज में पुरा थाली चाहिए दाल, चावल, आलू भाजी और एक सबजी इतना सारा आइटम 25 से 30 रुपए के अंदर उनको देना है पर हेड का तो इतना सस्ता खाना तो क्वालिटी अगर नहीं घटाओंगी तो फिर बचेगा कैसे तो फिर लो क्वालिटी का ही मैं शुरू की एकदम पतला पतला दाल लो क्वालिटी होने से क्या हुआ अनहाईजनिक नहीं था बहुत नीटली बहुत जैसे घर का खाना बनता है तो फिर अब जैसे लड़की को पसंद जो लड़की लोग को पसंद आने लगा तो फिर धीरे धीरे जो बिजनेसर ग्रो होने लगा वो एक दूसरे से कहने लगी कि सारी कादी से लो सारी कादी का खाना अच्छा है मेरा कॉंट्र नंबर वो लोग दे देती और प्रियर उबे मुझे कितने लोगों का ब्रेकफास्ट बनाना है और साथ में पैंपलेट भी बाठती रहती थी घुम घुम के जब खाना डेलिवर करने जाती थी खुदी जाती थी खाना भी डेलिवर करने अलग अलग जगा पे उस पूरे एरिया में तो काफी महनत लेकिन महनत था तो क्या हुआ अर्णिंग भी काफी अच्छी होने लगी फिर धीरे धीरे वो और ग्रो हुआ तो फिर हम लोगोंने ब्रेकफास्ट ओर्डिनर के साथ साथ लंच भी शुरू किया फिर काफी प्रेशर होने लगा मुझे काम का क्योंकि पूरा काम A to Z में खाना बनाना सबज अर्णिंग को भी अपने साथ अड़ किया और ऐसे करके फिर एक लड़के को मैंने रखा हायर किया कि वो डेलिवरी करके आएगा उसे समझा दिया कैसे कहा जाना है तो फिर मेरा काम रह गया खाली खाना बना के पैकिंग करना और रोटिया वगेरा मैं आर्णिंग से ले ल और बहुत अच्छी तरह से स्मूदली हमारा बिजनेस चल रहा था लेकिन फिर अनफॉर्शनेटली ये आ गया कोरोना और पिछले दो साल से मतलब पूरी तरह से मेरा काम बंद हो गया मैं यहां रही भी नहीं मा के घर चली गई थी एक साल तो मा के घरी थी और फिर पैंड के से ही खाने का ओर्डर मिल जाता और टिपिन सर्वेस सुरू हो ही नहीं पा रहा है क्योंकि फिर मैंने उस आंटी से कॉन्टैक्ट किया था तो उनको फिर अभी भी वो पहले वाला रेट में चाहिए दो तीन साल पहले वाला मतलब 30 रूपीज में जो कि अभी पॉसिबल ह नहीं है गैस इतना महगा हर कुछ महगा आप जानते हैं तो फिर कैसे जूँ पॉसिबल नहीं है तो फिर शुरू नहीं हो पा रहा है लेकिन घर पे ऐसे चुप-चप तो बैठ नहीं सकती है मेरे पास सेविंग्स कुछ थी पहले जो मैं काम सब करी थी खड़कपुर में र इसलिए अभी फिर से कुछ नया तो शुरू करना बहुत जरूरी हो गया है मेरे लिए तो उसी के चक्कर में मैं थोड़ा कुछ फिर से रिसर्च करने के लिए ही वहां गई थी सल्ट लेक कि कैसे क्या किया जाये कुछ फिर से स्टार्ट अप तो उसी चक्कर में गई थी औ और फिर से जाऊंगी और आप लोग तो व्लॉग में मेरे साथ जुड़े हुए हैं ही तो आगे जो भी होता जाएगा वो सब आप लोग देखते ही जाएंगे काम जैसा भी हो बस काम होना चाहिए और गलत तरीका ना हो कोई गलत वे में पैसे नहीं अर्ण करो बस बाकी मैं नहीं समझती कि कोई भी काम छोटा है काम छोटा का अगर आप सुनेंगे तो आपको सुनके शायद अचरज भी होगा मैंने ऐसा भी किया है कि जो बस्ती है बस्ती में आपने देखा है ना चूड़ी वाले और वो सब जा जाके बस्तियों में बेचते हैं तो वो सब भी मैं कर चुकी हूँ अपनी लाइफ में क्योंकि पैसे की जरूरत थी और जब कुछ नहीं सूज रहा था तो करना पड़ा था एक टाइम ऐसा था मैं दो-दो रुपे का रबर बैंड क्लच पांच रुपे की नेल पॉलिस एकदम सस्ता वाला जो बस्तियों में चल जाए वो सब मैं बस्तियों में घूम घूम के भी बेची हूँ खड़पूर में जरूरत था पैसे का क्या करूँ बच्चे को भूखा तो नहीं रख सकती तो किया है मैंने इतना सब भी काफी कुछ किया है मेंदी क्लासेस की हूँ साड़ी ड्रेपिंग हैर स्टाइल वो सब घर से करती थी इसके बाद फिर रेंट में एक शॉप लिया वहां थोड़ा बहुत खाना का काम किया और फिर साथी साथ मोलू है ना चोटा भाई उसके साथ भागडी मार्केट जाके वहां से होल सेल में ये जो में नेसेसरी होती है ये जुंका, जुंकी, नेल, पॉलिष, बिंदी, चूडी, क्लचे ये सब खरीद के लेकर आती थी और वो सब भी क्लिप्स है वो तो बिग जाएंगे लेकिन दो-चार ऐसे भी होते जिनकी कलर्स अच्छी नहीं होती है तो वो पड़ी रह जाती थी तो इस तरह से लॉस होने लग जाता था तो फिर मैंने सोचा कि ये सब को भी मैं वेस्ट नहीं जाने दूंगे इस तरह से तो इसको क्या किया जाए तो फिर मेरी एक मेड थी उसने मुझे कहा कि दीदी चलो आप ये सारा कुछ लेके हम लोग जहां बस्ती में रहते वहां पर ये सब बिग जाएगा क्योंकि बस्ती के लोग जो है आपकी शॉप में आएंगे नहीं बड़ी शॉप में वो लोग आने में हेजिटेट होता है उन्हें तो अगर आप ये सब लेके जाएंगी तो वहां ज़रूर बिग जाएगा तो नुकसान ना हो जाए इसलिए मैंने कुछ टाइम तक ये भी किया है कि सारा बैग में भरके जाके बस्तियों में बेच बेच के आती थी तो काम कोई भी छोटा ने होता है महनत करके अगर किया जाए खैर तो उसी बारे में मैं कल भी गई थी सॉल्ट लेक थोड़ा सा देखने अफोर्स फूड रिलेटेड ही करूंगी इस ब तो फिर जब तक मैं यहां से घर से जाना आना जो ट्रैवल और यह सभी मतलब 3,000 ऐसा लग जाएगा ढाय तीन हजार तो फिर 10,000 में अगर 3,000 में आटो फेर ही दे दूंगी तो मेरी हाथ में तो आया 7,000 अब 7,000 में मेरा कैसे चलेगा खर्च बहुत जादा है आदी स्कू में तो हो नहीं पाएगा तो मुझे जादा पैसे की जरूरत है और सेविंग्स भी खतम हो जारी 2 साल से बैट के सोची हम लोग खा रहे हैं कोई उस तरह से इंकम नहीं पैंडमिक के दोरान जो 2 साल पूरी तरह से मेरा काम बंद हुआ ना उसमें मैंने हार्डली हार्डली क कह रही हूँ आपको शायद 2 या 3 केक्स के ओर्डर मिले होंगे चार पांस हजार समझे उसमें और एक कुकिंग कॉंटेस्ट हुआ था उसमें मैंने जीता था 3,000 कैश मनी और आदी को भी उसमें पार्टिसिपेट करवाई थी तो लकीली आदी भी जीत गया था तो उसे भी 3,000 मतलब 6,000 इधर और समझे 4-5,000 केक का बस 2 साल में सिफ 15,000 मेरी अर्निंग हुई और बाकी पूरा टाइम मैं खाली बैठी थी जो मेरी सेविंग्स थी उससे ही गुजारा हुआ लेकिन ऐसा कब तक चलेगा कुछ तो करना होगा तो इसलिए अब कुछ नया शुरू करना है मुझे और उसी के लिए थोड़ी सी भाग दोर कर रही हूँ और देखती हूँ होफ़ुली कुछ न कुछ जरूर बहुत जल्द सुरू हो जाएगा और आप लोगों को वो सब जरूर बताया भी जाएगा व्लॉग के जरिये तो बस आज के व्लॉग में यही बताने के ल मैं शुरू कर लोंगी तो देखा जाए आगे नसीब में क्या है जो भी होगा कुछ न कुछ अच्छा जरूर हो जाएगा देखते हैं क्या कर सकती हूँ जो भी होगा इस बार फूड रिलेटेड ही होगा क्यूंकि मैं उसी में कमफोटेबल हूँ खाना ही बनाना मुझे आ आज भी ना एपसेंट हो गया हो तक हाथ दर दर कुछ रूट हुआ नहीं था मगर मैं सोची नहीं आप लोगों को बता दूँ क्या फ्यूचर प्लान है मेरे और उस हिसाब से एक ब्लॉग भी बन जाएगा तो आज के ब्लॉग में बस इतना ही और फिर कल मिलेंगे एक नह आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं फिर से कल एक नए व्लॉग के साथ तब तक के लिए टाटा